Hello guys, welcome back to our channel once again. तो दोस्तों फाइनली यार रॉयल एनफील्ड की तरफ से classic 350 का जो एक नया अपडेट है वो सामने आया है, जिसमें आपको अब आपकी classic 350 में एक न्यूली डिजाइन मीटर कंसोल देखने को मिलेगा, जिसमें दोस्तों पहले से काफ़ी ज़्यादा चेंजेस किए गए हैं। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं एंड वीडियो काफ़ी छोटी सी होने वाली है। तो चलिए दोस्तों फटाफट करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो बात करें कि आपको इस बाइक में अब न्यूली डिजाइन जो मीटर कंसोल देखने को मिलेगा उसमें क्या क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इसमें अब आपको एक डिजिटल डिस्प्ले भी मिलेगी एंड साथ ही साथ इसमें आपको एसेंशियल इंफॉर्मेशन भी मिल जाएंगे। जैसे कि इसमें अब आपको फ्यूल गेज मिल जाएगा, 2 ट्रिप मीटर्स मिल जाएंगे एंड इसी के साथ इसमें आपको ओडोमीटर भी मिलेगा, डिजिटल क्लॉक भी मिलेगी। एंड बात करें इसके एक एडिशनल फीचर्स की, तो इसमें अब आपको जो इसका जो लेआउट था स्पीडोमीटर का वो भी इसमें आपको अब चेंज मिलेगा। एंड इसी के साथ इसमें एकदम आपको न्यूली डिजाइन ग्राफिक वाला जो स्पीडोमीटर है वो आपको इसमें देखने को मिलेगा। इसी के साथ इसमें अब आपको ट्रिपर नेविगेशन मॉड्यूल, जैसा कि आपको मीटियोर 350 एंड रॉयल एनफील्ड की हिमालयन 350 में देखने को मिलता था, जो कि नेविगेशन के लिए काफ़ी बेस्ट है, सेम वही अब आपको classic 350 में भी मिलेगा, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। तो देखा जाए तो दोस्तों इसका जो मीटर कंसोल है पहले से काफ़ी बेस्ट हो चुका है एंड पहले से बहुत ज़्यादा नए नए फीचर्स इसमें अब आपको देखने को मिल जाते हैं 2021 classic 350 में। इसी के साथ जो इस बाइक का लॉन्च है वो भी दोस्तों काफ़ी जल्दी होने वाला है। रूमर्स के अकॉर्डिंग ये बाइक आपको जुलाई से अगस्त के महीने में इंडियन टू व्हीलर मार्केट में देखने को मिल सकती है। एंड बात करें इसके प्राइस की, इस बाइक का जो स्टार्टिंग एक्स शोरूम प्राइस होगा वो आपका 1,80,000 से स्टार्ट हो जाएगा एंड इसके वेरिएंट के अकॉर्डिंग इसका प्राइस जो है वो इंक्रीज होगा। तो गाइस कमेंट में मुझे जरूर बताना यार कि रॉयल एनफील्ड की नई classic 350 का मीटर कंसोल कैसा लगा एंड अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ।